नमस्कार मैं स्वाती MPCG 24 News at Space में आप सभी का स्वागत है आई ये नजर डालते आज की कुछ खास ख़बर उपर नकसलियों ने फिर बांधा नकसली बैनर फेके परचे लांजी थाने से महच 5 किलो मीटर दूर ग्राम पॉनी में नकसलियों की आमद नकसल प्रभावी छेत्र लांजी में फिर एक बार नकसलियों ने बैनर बांध कर परचे फेके हैं और अपनी उपस्तेती दर्ज कराई है जनकरी अनुसार लांजी थाने के अंदर गत आने वाले ग्राम पॉनी में सरपंज के घर से कुछ ही दूरी पर नकसलियों ने बैनर बांध कर और बैनर के आसपास परचे फेक कर अपना विरोध जताया है उक्ता घटना लांजी पुले स्थाने से महच पाच किलोमीटर दूर की है वही नकसलियों द्वारा बैनर और परचे फेके जाने पर ग्रामिणों ने सुरक्षा पर सवाल उठाये हैं परचे में मडिपूर में महिलाओं पर हुए हिंसा और बलातकार के घटना के घोर निंदा करने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को बे नकाप करने महिलाओं को भोग वस्तू, शुद्र गवार, पसू तुल्य और सकल तालन के अधिकारी मानेने वाली, सड़ी गली ब्राम्हणी, मनुवादी विचारधारवाले नरेंद्र मोदीजी और बिरेन कुमार सरकारों को उखाड फेकने के बात कही गई है बैनर के नीचे महराश्टर 36 गाण मध्यप्रदेश, स्पेशल जोर्नल कमेटे लिखा हुआ है, जिसकी आधार आधिकारिक पुस्टी की की गई है विदित होगी इसके पूर्व 26 जुलाई 2023 को किरनापूर थाने छेतर अंतरगत, बेल गाउं एवं बटानमा के बीच, जंगल मार्ग के किनारे दो लाल रंग के बैनर और पोश्टर पेडों के सहारे बांध कर अपनी उपस्तिती दर्ज कराई थी और मध्यप्रदेश की सीधी जीले के कुबेरी बाजार में आदिवासी यूवक पर पिशाप करने की घटना को लेकर भाजपा विधायक प्रतिनिधी नेता प्रवी शुकला को जल्द से जल्द सजा देने के बात लिखी गई थी MBCJ24 News Express लांजी सपावन कश्यप की रिपोर्ट अब बस्ती के अंदर आकर इस घटना को अंजाम दिया इन्होंने यहां पर आकर बेनर पोस्तर खेके गया है सरकार को बिरुद अपना जताया गया है और वीच गाउं में आकर इनके दौारा यह बेनर पोस्तर बांदा गया है हुआ पर चुआ है